Hello friends, welcome to my YouTube channel cook cooking. आज हम बनाएंगे बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल cheese chilli या chilli paneer. तो आप घर में बिना किसी झंझट से गर्मा गर्म chilli paneer बनाकर खा सकते हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की recipe. cheese chilli बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक शिमला मिर्च ली है, जिसको मैंने क्यूब में काटा हुआ है। एक मैंने प्याज ली है, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है यहाँ पे मैंने, और अदरक और लहसुन को भी मैंने बारीक काटा हुआ है। 50 ग्राम मैंने यहाँ पे पनीर लिया है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच मैदा, साथ ही में इसके हम डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप अरारोट का यूज़ कर सकते हो। मिक्स कर देंगे और साथ ही में डाल देंगे पनीर। थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से करने से हमारा जो पनीर है, अगर जब हम फ्राई करेंगे तो थोड़ा सा क्रिस्पी रहेगा। तो बैटर को थोड़ा सा आपने मोटा ही रखना है, ज़्यादा पतला नहीं करना। देखिए, हमने अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दिया है। अब हम एक पैन लेंगे और थोड़ा सा oil गरम करेंगे, पनीर को डाल देंगे। पनीर को अच्छी तरह से हमने ब्राउन कर लेना है ताकि इसका जो स्वाद है सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा और क्रिस्पी लगे पनीर हमारा। पनीर हमारा ब्राउन हो चुका है तो इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसका oil हम अच्छी तरह से निकाल लेंगे। और अब हम एक बाउल लेंगे, थोड़ा सा उसमें पानी लेंगे और इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। इसका हम एक घोल तैयार करके रख लेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना है। सबसे पहले लेंगे पैन और इसमें जाएगा एक चम्मच जीरा। थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे, साथ ही में डालेंगे प्याज। प्याज को भी मैंने क्यूब में काटा हुआ है। तो प्याज को हमने ज़्यादा भूनना नहीं है, इसको थोड़ा सा क्रिस्पी रखना है। तो सिर्फ लाइट सा हम इसको ब्राउन करेंगे। अदरक और लहसुन डाल देंगे, साथ में डालेंगे हरी मिर्च, बारीक कटी हुई हरी मिर्च को प्याज के साथ पका लेंगे। साथ ही इसमें जाएगा बेल पेपर। तो इसको हमने थोड़ा सा क्रिस्पी रखना है, तो ज़्यादा फ्रेंड्स इसको नहीं पकाना, थोड़ा सा इसको बस हम ब्राउन करेंगे। और इसमें डाल देंगे सॉसेस। सबसे पहले मैंने डाला है soya sauce एक चम्मच, एक चम्मच green chilli sauce और एक चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का घोल तैयार किया था, उसको डाल देंगे।
ताकि हमारी जो cheese chilli है उसका कलर बढ़िया लगे। तो साथ ही में हम डाल देंगे एक चम्मच vinegar. तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच tomato सॉस। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देंगे, थोड़ा सा इसको पका लेंगे। साथ ही में डाल देंगे तैयार किया हुआ घोल। तो इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स करके डालना है क्योंकि कॉर्नफ्लोर जो होता है वो नीचे बैठ जाता है। तो अच्छी तरह से इसे मिक्स करके फिर हम डाल देंगे इसमें। अच्छी तरह से इसे कर देंगे मिक्स। थोड़ा सा अगर आपको नीड लगे तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हो, अगर आपको नहीं नीड तो ऐसे ही आप चलाते हुए इसको एक से दो मिनट पका लेंगे। अब हम ऐड कर देंगे इसमें पनीर, फ्राई किया हुआ पनीर डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे हमारे मसाले में। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो cheese chilli है वो बिल्कुल बनकर तैयार है। हमारा chilli paneer बिल्कुल रेस्टोरेंट होटल जैसा बनकर तैयार हो चुका है। तो अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा धनिया ऐड कर सकते हो, नहीं तो आप इसको गार्निश करते वक्त डाल सकते हो। अच्छी तरह से इसे चलाकर मिक्स कर लेंगे और अब हम इसको निकाल लेंगे एक सर्विंग प्लेट में। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो cheese chilli है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। गार्निश के लिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा धनिया ऐड कर दिया है। तो इसको गर्मा गर्म सर्व करिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मेरी रेसिपी को फॉलो करते हुए आप घर में ऐसे ही बनाकर cheese chilli hotel स्टाइल, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल cheese chilli बनाकर खा सकते हो। Thanks for watching.